हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Rumi family blog. Subscribe कीजिए रूमी फैमिली ब्लॉग को और बेल आइकन दबाइए न्यू रेसिपी सबसे पहले देखने के लिए। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ ghiya ke lachedar Kurkure pakode की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, देखिए ये पकोड़े कितने क्रिस्पी बने हैं। तो जब शाम की हल्की भूख हो तो आप ये पकोड़े चाय के साथ बनाइए और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। तो चलिए ghiya ke lachedar pakode बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले एक छोटा साइज़ का घिया छील कर धो लेंगे और धोने के बाद इस तरह से ग्रेट करके रख लेंगे। तो देखिए मैंने घिया को ग्रेट करके रख लिया है और इस तरफ एक बड़ा साइज़ का प्याज इस तरह से बारीक बारीक कट कर लेंगे और थोड़ा सा हरा धनिया और एक टेबलस्पून साबुत धनिया। तो अब प्याज को इस तरह से हाथ में लेकर क्रश करके डालेंगे ताकि इसके प्याज के सारे लच्छे अलग-अलग हो जाएं। तो देखिए सारे प्याज मैंने इसी तरह से क्रश करके डाल दिए हैं घिया में। अब हरा धनिया, साबुत धनिया, तो इस तरह से मैंने सारे डाल दिए हैं। अब इसमें मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले half tablespoon chilli flakes, half tablespoon turmeric powder, half tablespoon red chilli powder, taste के अकॉर्डिंग नमक। तो देखिए ये देखने में कितना ब्यूटीफुल लग रहा है, इसमें हर कलर दिख रहा है, येलो, ग्रीन, रेड। तो अब इसमें एक बड़ा चम्मच बेसन डालेंगे।
और आधा बड़ा चम्मच सूजी डालेंगे। इसे भी सूजी को अच्छी तरह से पहले साफ़ कर लेंगे, फिर डालेंगे। अब इन सभी चीज़ों को हाथ से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, क्योंकि घिया में अपना पानी होता है, वो थोड़ी देर बाद पानी छोड़ देता है। तो देखिए हमारा पकोड़े का बैटर बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। अब इस तरफ फ्लेम को ऑन करके कढ़ाई में तेल डाल देंगे। तो मैंने मस्टर्ड ऑयल डाला है, आप जो तेल यूज़ करते हैं आप वही तेल में फ्राई कर सकते हैं। तो देखिए हमारा इस तरफ पकोड़े का बैटर बनकर बिल्कुल तैयार है। तो इसे थोड़ा छोटा छोटा इससे छोटा छोटा पकोड़े बनाएंगे। तो देखिए कढ़ाई में जितना तेल है उतना ही पकोड़े बनाएंगे, ताकि सारे पकोड़े तेल में अच्छी तरह से डूब जाए। तो देखिए हमारे एक बार के पकोड़े बनकर तैयार हो गए हैं। तो अब इन्हें एक साइड से सिकने के लिए छोड़ देंगे, बिल्कुल भी नहीं छेड़ेंगे। जब एक साइड का फ्राई हो जाएगा तभी इसे दूसरी तरफ पलटेंगे। तो देखिए एक साइड का पकोड़ा फ्राई हो गया है, अब इसे दूसरी तरफ पलटेंगे। तो एक एक करके सारे पकोड़े पलटेंगे हल्के हाथों से, ताकि पकोड़े टूटने ना पाए। तो देखिए एक बार के मैंने सारे पकोड़े दूसरी तरफ पलट दिए हैं और दूसरी तरफ भी फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे। इसे थोड़ी देर बिल्कुल भी नहीं छेड़ेंगे। तो देखिए थोड़ी देर में ही पकोड़े दूसरी साइड से भी फ्राई हो गए हैं। तो अब इसे तेल से अलग कर लेंगे।
तो देखिए जो कम फ्राई हुए हैं पकोड़े, उन्हें सबसे लास्ट में निकालेंगे ताकि वो अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। हमारे पकोड़े एक बार के बनकर बिल्कुल तैयार हैं। तो अब दूसरा टिप भी इसी तरह से तैयार करेंगे। तो इसी तरह से छोटे-छोटे पकोड़े बना लेंगे। तो देखिए दूसरी बार के भी हमारे सारे पकोड़े बन गए हैं। अब इन्हें एक एक साइड से सिकने के लिए छोड़ देंगे। और ये देखिए हमारे एक बार के पकोड़े फ्राई होकर बिल्कुल तैयार हुए। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को मेरे ghiya kepakoderumifamilyvlogs की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। और आप मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और मेरी रेसिपी पसंद आती है तो अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर कीजिएगा। तो मैं अपने वीडियो का एंड यहीं पर करती हूँ। फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।